नमस्कार दोस्तों, अगर आप आज भी महेंदर सिंग दोनी को बेहतरीन खिलाडी मानते हो, तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें भारत को इंगलेंड के हाथों दूसरे एक दिवसीय मैच में 86 रनों से हार का सामना करना पढ़ा भारतिय टीम को जीत के लिए 34 रन का लक्ष मिला था, इसके जवाब में भारतिय टीम 236 रन पर रोइल आउट हो गई भारत के पूर्व कप्तान महेंदर सिंग दोनी ने इस मैच में 37 रनों की पारी खेली और अपनी पारी के दोरान 69 गेंदों का सामना किया उन्होंने अपनी पारी के दोरान मात्र दो चोके लगाए और यह सभी रन उन्होंने सिंगल दड़ कर बनाए दोनी की यह पारी काम चलाओ तो थी लेकिन इस मैच में महेंदर सिंग दोनी ने काफी धीमी बल्ले बाजी की और आखिर के कुछ होवरों में बड़े शॉट लगाने की कोशिश भी नहीं की इसी बात पर जब मेच के बाद उनसे पूछा गया कि आपने मेच में बड़े शॉट क्यों नहीं लगाए तो महेंदर सिंग दोनी ने कहा कि बड़े शॉट मारने का कोई फायदा नहीं था क्योंकि हमारे पास ज्यादा बल्ले बाजी नहीं थी मुझे काफी दिनों से बल्ले बाजी करने का मौका नहीं मिला और इस मैच में हमारी टीम ओल आउट होने की कगार पर थी इसलिए मैंने खुद को समय देने के लिए धीमी बल्ले बाजी की और कुलदीप यादव को भी पूरा मौका दिया दोस्तो अगर आप महिंदर सिंग दोनी किस बात से सहमत हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें